बसपा प्रमुख Mayawati ने संघ यानी RSS प्रमुख Mohan Bhagwat के मस्जिद दौरे पर तंज कसते हुए बीजेपी से सवाल किया है। आरएसएस चीफ Mohan Bhagwat ने गुरुवार को एक मस्जिद और मदरसे का दौरा किया और ऑल इंडिया इमाम ऑर्गेनाइजेशन के प्रमुख के साथ चर्चा की। इमाम संगठन के प्रमुख ने दोनों की मुलाकात के बाद भागवत को राष्ट्रपिता कहा। इस पूरे घटनाक्रम के बाद इस मुद्दे पर बसपा प्रमुख Mayawati ने प्रतिक्रिया दी है। आरएसएस प्रमुख श्री Mohan Bhagwat द्वारा कल दिल्ली स्थित मस्जिद मदरसे में जाकर उलेमाओं से मुलाकात करने और फिर उनसे अपने आप को राष्ट्रपिता एवं राष्ट्र ऋषि कहलवाने के बाद क्या बीजेपी एवं इनकी सरकारों का मुस्लिम समाज और उनके मस्जिद मदरसों के प्रति नकारात्मक रुख और बर्ताव में बदलाव आएगा, ये बात लिखते हुए ट्वीट किया है बसपा सुप्रीमो Mayawati ने। इसके साथ ही वो लिखती है कि एक तरफ यूपी सरकार खुली जगह में कुछ मिनट की अकेले में नमाज पढ़ने की मजबूरी को भी सहन नहीं कर पा रही है और सरकारी मदरसों की उपेक्षा करते हुए निजी मदरसों में भी हस्तक्षेप पर उतारू है, और दूसरी तरफ आरएसएस प्रमुख मस्जिद में जाकर क्या दिखावा करना चाहते हैं। बता दें कि पहले इस मुद्दे पर कांग्रेस ने भी बीजेपी सरकार पर जमकर निशाना साधा है। हालांकि अभी तक आरएसएस की ओर से कोई बयान नहीं दिया गया है। आपके इस पर क्या विचार है, हमें कमेंट करके जरूर बताएं। साथ ही अन्य खबरों के लिए आज ही Equality News के फेसबुक पेज को लाइक और फॉलो करें और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।